Welcome all of you to this live weekly mastermind class. मैं आप सब लोगों का स्वागत करता हूँ। Thank you so much for joining this particular class. और आज के क्लास में आप लोग सीखने वाले हैं कि कैसे सही तरीके से हीलिंग किया जाए कि रिजल्ट आपको सही मिले। So which is the best way to heal and how to heal to get the best results with RMP. Okay, ये मैं बार बार टॉपिक बार बार निकालता इसलिए हूँ क्योंकि मेरा मेनली जो ऑब्जेक्टिव है आप लोगों को सिखाने का और आपका सीखने का, वो है कि आपकी आपको मैक्सिमम बेनिफिट मिलना चाहिए। और मैं आपको एक सिस्टम देता हूं कि आप अपनी लाइफ की हर प्रॉब्लम को सॉल्व कर सके और उससे आपकी मैक्सिमम प्रॉब्लम you know सही तरीके से और बेस्ट वे में आपको रिजल्ट मिल सके। तो इसीलिए मैं आज की इस टॉपिक को लेके आया हूँ। Okay, so I hope and believe कि आप सब लोग मुझसे जुड़ चुके हैं और बाकी जो लोग हैं वो लोग भी आते रहेंगे, right. Without wasting my time, आप लोगों का भी टाइम बहुत मूल्यवान है। आज का मेरा टाइम तो बहुत ही ज़्यादा मूल्यवान है, मैं आगे बताऊंगा क्यों। और अब मैं आप लोगों को बताऊं कि बेस्ट वे क्या हो सकता है RMP से रिजल्ट लेने का। सबसे पहले तो आप लोगों को पता होना चाहिए कि हमारी जो एनर्जी है, ऑरा है, वो आ, हमारे अपने कर्मों से बनता है। और जो कुछ भी यहाँ आपकी लाइफ में मैनिफेस्ट होता है, जो कुछ भी आप अपनी लाइफ में आ, देखते हो कि प्रकट हो रहा है, आप एक्सपीरियंस कर रहे हो, मैनिफेस्टेशन बोलते हैं, ये सब कुछ पहले फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा एनर्जी वर्ल्ड में फॉर्म होता है, जिसको फोर्थ डायमेंशन बोलते हैं। और वहां से फिर वो एनर्जेटिक रूप में आपके ऑरा में पहले प्रवेश करता है, पहले बॉडी के बाहर प्रवेश करता है, फिर बॉडी से फिर वो आपके बॉडी के अंदर, फिर डिफरेंट चक्रास और आपके पूरे सिस्टम को सिस्टम के अंदर आ जाता है। लेकिन पहले मैनिफेस्ट फोर्थ डायमेंशन में होता है, फिर आपके ऑरा में होता है, देन ऑरा से एनर्जी वर्ल्ड से फिर देन फिजिकल वर्ल्ड में वो you know kind of convert होता है, राइट। तो इसीलिए एनर्जी एनर्जेटिकली आपको अपने you know Karma को ठीक करना है। ये सारे आपके कर्मा बनाता है। व्हाटएवर जो भी आप सोच रहे हो, भाव कर रहे हो, वो सब कुछ आपके कर्मा से बनता है। मैं आगे एक्सप्लेन करूंगा। और कर्मा जो है दो टाइप के होते हैं, ठीक है। एक है पास्ट लाइफ कर्मा, ओके, कि आपने पास्ट लाइफ में क्या किया, और प्रेजेंट लाइफ। और पास्ट लाइफ में मैं बात कर रहा हूँ इस जन्म से पहले जन्म की बात कर रहा हूँ, ठीक है। पास्ट लाइफ में हालांकि पिछले you know जो टाइम निकल गया है, जो अभी दस मिनट पहले था, उसको भी पास्ट लाइफ बोलेंगे, लेकिन पास्ट लाइफ रियल सेंस में अगले जन्म को बोलेंगे जो आपका पिछला जन्म था, ठीक है। तो पास्ट लाइफ मतलब इस जन्म से पहले की बात कर रहे हैं। उसके बाद प्रेजेंट लाइफ मतलब इस जन्म के बाद जब आपने धरती पे कदम रखा तो उसके बाद का प्रेजेंट लाइफ कर्मा। सो दो टाइप के कर्मा हुए, past life and present life, okay. और जितने भी आपके कर्मा हैं, चाहे वो पास्ट लाइफ हो या प्रेजेंट लाइफ हो, ये चार चीजों से मिलकर बनता है। देखिए, पहला है थॉट्स। आपके आपकी सोच में सबसे पहले जो भी चीज आपकी सोच में आता है, चाहे वो अच्छी हो या बुरी हो, ओके, वो दो टाइप से आपके अंदर इमोशन क्रिएट करता है, ओके। या तो अच्छी सोच होगी तो तो डेफिनेटली वो एक अच्छे इमोशन क्रिएट करके लाएगा, आपको आपको अच्छी फीलिंग देगा। ओके, और अगर वो बुरी सोच है, नेगेटिव सोच है, नकारात्मक सोच है, तो वो नेगेटिव फीलिंग देगा। चाहे वो किसी भी चीज से रिलेटेड आप सोच रहे हो, whatever the thought process you have. मान लीजिए कि आपको हेल्थ से रिलेटेड एक थॉट प्रोसेस चल रहा है, आप आप नेगेटिव सोच रहे हो, आपको सर दर्द हुआ और आप सोच रहे हो कि मुझे कैंसर तो नहीं है, ब्रेन कैंसर तो नहीं हो गया। आपका पेट खराब चल रहा है और आप सोच रहे हो कि मेरा लीवर तो खराब नहीं हो गया, मेरा किडनी तो खराब नहीं हो गया, you know ये थॉट प्रोसेस आपको हेल्थ को लेके आप बहुत ज्यादा एक्सट्रीम सोच रहे हो और वो नेगेटिव एनर्जी क्रिएट करता है और आपको फीलिंग भी नेगेटिव देता है, आपको चिंता होने लगती है, आप डरने लगते हो, है ना। और फिर वो नेगेटिव इमोशन ही आपका एक बिलीफ सिस्टम बन जाता है। ओके, सो थर्ड थर्ड जो स्टेप होता है वो है बिलीफ सिस्टम पर। पहले जो एक सोच आएगी पहली बार कुछ सेकंड्स के लिए, उसे आप फीलिंग के ऊपर लोगे और उस पर काम करने लगोगे, आप फील करोगे, और जब आप उस पर लगातार फील करोगे कुछ दिनों तक, महीनों तक, तो फिर वो बिलीफ बन जाता है। और सिर्फ बिलीफ के बाद फिर आता है आपके रियल एक्सपीरियंस में, एक्शन पार्ट में, ठीक है। तब आप क्या करते हो, नहीं करते हो, आप ढीले पड़ जाते हो, नेगेटिव हो जाते हो, कॉन्फिडेंस लूज होता है, हमेशा डरे डरे रहते हो, और उसके बाद आप डेफिनेटली अच्छा नहीं करोगे, आपको एक्सरसाइज करने का मन नहीं करेगा, वॉकिंग के लिए जाने के लिए मन नहीं करेगा, पॉजिटिव एक्शन नहीं ले रहे हो, अच्छे खान पान नहीं कर रहे हो, आप फास्ट फूड खाने लगते हो, you know बहुत सारी चीजें होती है जिससे कि आपकी हेल्थ खराब हो रही है। ओके, सो आपके थॉट, आपके इमोशन, आपके बिलीफ और आपके एक्शन से, ओके, आपके अंदर ये सारी चेंजेस आ रहे हैं। और फिर जो आप एक्सपीरियंस कर रहे हो रियलिटी में, जो थर्ड डायमेंशन में हो रहा है वो होता है। तो थर्ड डायमेंशन में जो हुआ वो एंड रिजल्ट है। क्या आपने एनर्जी वर्ल्ड से शुरू किया था अपने थॉट से, एक जो बीज आई थी, जो सीड था, वो आपके थॉट में था, आपके आपके सोच में था। लाइकवाइज लाइकवाइज आपको अच्छे रिलेशनशिप क्रिएट करना है, राइट। और आप चाहते हो कि आपके वाइफ के साथ, आपके हस्बैंड के साथ, अपने फैमिली के साथ आपके रिलेशनशिप अच्छे हो, लेकिन आपकी सोच में नेगेटिविटी है, बहुत सारी भ्रांतियां हैं, बहुत सारी कहानियां सुनी हुई है कि हस्बैंड ऐसे होते हैं, वाइफ वैसे होते हैं, सास वैसे होते हैं, और फिर आप उन सारी चीजों को मद्देनजर, जबकि आपके रियलिटी में वो नहीं है, आपके हस्बैंड सही है, आपकी वाइफ भी अच्छी है, आपके सास भी अच्छी है, लेकिन चूंकि आपने बहुत सारी चीजें सुन रखी है और उसकी सोच का आपके ऊपर प्रभाव है, उन सबको हेट्रो सजेशन बोलते हैं। एक ऑटो सजेशन जो आप अपने आप को बोलते हो वो बाद में आता है, लेकिन पहले आप हेट्रो सजेशन लेते हो, दूसरों के सजेशंस लेते हो, और फिर वो आपका ऑटो सजेशन बन जाता है जब आप अपने आप को बोलने लगते हो कि नहीं मेरे हस्बैंड ठीक नहीं है, मेरी वाइफ तो ऐसी है, मेरी तो सास में ये प्रॉब्लम है, और ये जो ऑटो सजेशन बन जाता है कि नेगेटिविटी है, इसमें पक्का कोई गड़बड़ी है, इसने कोई गलत कर रखा है, हस्बैंड पे आपने डाउट किया, वाइफ को आपने कुछ गलत सोचा, सास के साथ में आपके रिलेशनशिप से रिलेटेड आपको बहुत सारी और नेगेटिविटी है, तो ये सारी चीजें ये सारी चीजें एक नेगेटिव इमोशन क्रिएट करता है और लॉन्ग टर्म में ये एक बिलीफ बन जाता है और फिर आपके एक्शंस भी अकॉर्डिंगली बनता है। तो रिजल्ट क्या आता है? नेगेटिव रिलेशनशिप्स आता है। रिजल्ट क्या आता है? हस्बैंड वाइफ के बीच में अनबन होने लगती है। लॉन्ग टर्म में क्या होता है? डिवोर्स होता है। क्यों होता है? इसी कारण से होता है। इसीलिए कर्मा आपको सही करना है। लाइकवाइज पैसों से रिलेटेड अगर आपको पैसे की प्रॉब्लम है तो आप में नेगेटिविटी है। वो पैसों से रिलेटेड अलग ही मैं आप लोगों को एक वर्कशॉप करके दूंगा, money workshop. But thing is कि आपको पॉजिटिव एनर्जी क्रिएट करना है, पॉजिटिव कर्मा, दो टाइप के karma, past life karma, present life karma, और उन्हीं सारे कर्मा को आप ठीक कर सकते हो रेकी एंड माइंड पावर से, ठीक है। Reiki heals when following takes place, you know. अब जो प्रोसेस है वो बताता हूँ। जब आप RMP को प्रैक्टिस करोगे, जो कि करोगे, जो नए लोग हैं जिन्होंने शुरू नहीं किया उनको मैं बताऊंगा कैसे होगा, बट थिंग इज जो ऑलरेडी कर रहे हैं, तो आप डेली जो RMP प्रैक्टिस कर रहे हो, चाहे हीलिंग हो, वाटर चार्जिंग हो, या फिर फॉरगिवनेस हो, और what ever, okay, recce principles है, ये सारी चीजें जब डेली बेसिस पर प्रैक्टिस कर रहे हैं तो सबसे पहले आपके अंदर का डिटॉक्सिफिकेशन होता है। आपके अंदर थॉट इमोशंस के नेगेटिव होने से जो केमिकल रिएक्शंस हुए हैं, जो केमिकल डिपोजिशंस हुए हैं, वो सारी चीजें धीरे-धीरे निकलने लगती है। ओके, सो डिटॉक्सिफाई होता है, जहर अंदर के नेगेटिविटी बाहर निकलती है। दूसरा, दूसरा होता है अनब्लॉकिंग। ब्लॉकेजेस जो हैं आपके बॉडी में, डिफरेंट पार्ट्स में, डिफरेंट चक्रस में, उन सबको, उनमें से वो ब्लॉकेजेस बाहर निकलती है। हंड्रेड परसेंट वो ब्लॉकेज जब दूर होता है तो आपको रिलीफ मिलता है, आपकी बीमारियां दूर होती है। फिर बैलेंसिंग, बैलेंसिंग आपके चक्रों का, बैलेंसिंग आपके माइंड का, पॉजिटिविटी आने लगती है, यू नो, शांत होने लगते हैं, अच्छा फील करते हैं, पॉजिटिव बिलीफ आता है, और फिर आपको मन करता है कि हाँ अब अच्छे से RMP प्रैक्टिस करें। शुरू में काम करने का मन नहीं करता, शुरू में RMP प्रैक्टिस करने का मन नहीं करता, लेकिन जब आप RMP शुरू करते हो, जैसे जैसे RMP अंदर जाती है, एनर्जी अंदर जाती है, अंदर का डिटॉक्सिफिकेशन, अनब्लॉकिंग और बैलेंसिंग होने लगता है, जो कि कुछ दिनों में आपको फील होता है, तो फिर रीएक्टिवेशन होता है आपके अंदर का ऑटोमेटिक हीलिंग सिस्टम। फिर वो एक हीलिंग सिस्टम ही काम करता है, फिर आपको दिमाग लगाने की जरूरत नहीं होती है। ओके, सो ये प्रोसेस होने में करीब करीब तीस दिन का टाइम लगता है। थर्टी डेज में आपका डिटॉक्सिफिकेशन, अनब्लॉकिंग, बैलेंसिंग प्रोसेस शुरू हो जाता है और आपको लगता है कि हाँ हीलिंग हो रही है। Anger, irritation, temper, confidence gain हुआ है, Depression, Anxiety ठीक हुआ है, पॉजिटिविटी आई है, I change my husband anxiety, anger, बहुत अच्छी बात है सुप्रीति, फिजिकल इमोशन ठीक हुआ है, depression, you know, financial insomnia, arthritis, ये सब कुछ शिवानी का ठीक हुआ है। Okay, anxiety included, BP, pulsation reduced, Abhay Kumar का रिलेशनशिप बेटर हुआ है, पूरबी का एंगर relationship, इमोज, you know, सर्दी खांसी जुकाम तो छोड़ दो, कोई छोटी मोटी बात है। Emotional and negative thinking, okay, negative thinking, money, बच्चों में सुधार, ये सब कुछ हो रहा है। मतलब मैं जो कह रहा हूं कि ये होता है, एक्चुअली में हो रहा है, राइट। आपको सिर्फ मोटिवेशन के लिए मैं आता हूँ, ये ऑलरेडी आपको मैंने सिस्टम दिया हुआ है कि ये काम करता है, बट थिंग इज कि माइंड में फिर भी कभी-कभी डाउट ना आए, इसके लिए मैं आपको बीच-बीच में याद दिलाता हूँ, right. Reiki heals all the aspect of your life, okay. Reiki एक ऐसा ऑल्टरनेटिव हीलिंग सिस्टम है जो सिर्फ आपकी बीमारियां दूर नहीं कर रहा है, बीमारियां तो दूर कर रहा है, लाइक इनक्यूरेबल डिजीजेस भी ठीक हो रहे हैं, लाइक पार्किंसंस है, आर्थराइटिस है, माइग्रेन है, आ, लोगों के severe kind of a problem है, कई बार डॉक्टर मना कर देते हैं, ऐसी भी चीज ठीक हो रही है। चलो वो तो फिजिकल प्रॉब्लम या मेंटल प्रॉब्लम है, लेकिन कुछ चीजें इमोशनल है, जैसे रिलेशनशिप हुआ, कुछ चीजें हैं जो आपको प्रैक्टिकली आपको आपके अच्छे कर्मों से मिलता है, लाइक प्रॉस्पेरिटी हुआ, ये सब कुछ भी ठीक होता है, ठीक है। सो ये पांचों के पांचों लेवल पे काम कर रहा है, physical, mental, emotional, spiritual and financial problem. और इस चीज में दो टाइप के कंडीशन है। अगर मैं पास्ट लाइफ कर्मा की बात करूं या फिर you know, तो उसमें आपको मेनली पास्ट लाइफ की वजह से एक खास प्री बर्थ कंडीशंस आ सकता है, जिसमें deformity in any body parts, missing, under develop, ये सारी चीजें जो होती है ये प्री बर्थ कंडीशन है। ओके, प्री बर्थ में आपको ये सारी बीमारियां हो सकती है, मेंटली, मेंटली रिटार्डेड हो सकते हैं प्री बर्थ। और पोस्ट बर्थ में any kind of a diseases, post birth मतलब आपके जन्म लेने के बाद, इस धरती पे आने के बाद any kind of a diseases, चाहे वो हेडेक हो उससे लेकर कैंसर तक, हेडेक टू कैंसर 50,000 बीमारी का नाम ले सकते हो, बीच में गूगल में ढूंढ लेना, सारी बीमारियां ठीक हो सकती है। जन्म लेने के बाद स्ट्रेस और Depression ठीक हो सकता है, चाहे वो स्ट्रेस हो से लेकर Depression तक, relationship discord, financial problem, spiritual problem. क्या ठीक नहीं हो सकता पहले वो क्लियर कर दूं। जो ठीक नहीं हो सकता है या फिर बहुत कम सुधार होता है वो होता है deformity in any body parts, like किसी का एक हाथ नहीं है, पैर नहीं है, आंख नहीं है, you know, कुछ चीजें हैं जो पूरी तरह से अंडर डेवलप्ड हुआ है और पैदा हुआ है, तो डेफिनेटली वो ठीक नहीं हो सकता, ठीक है। ऑटिज्म, ओके, बच्चों में ऑटिज्म आता है तो ऑटिज्म 100% ठीक होते हुए मेरे एक्सपीरियंस में अभी तक नहीं हुआ है, बट सुधार हुआ है, थोड़ा सा कंफर्टेबल लाइफ हुआ है, माता पिता को रिलीफ मिला है, माता पिता को पॉजिटिविटी मिली है, you know, एक कॉन्फिडेंस आया है कि हो सकता है, और फिर लाइफ कंफर्टेबल होते हुए देखा गया है। बच्चे को आप कंफर्ट दे सकते हो, बच्चे को कॉन्फिडेंस दे सकते हो और वो अपनी लाइफ को सही तरीके से चला सके, ये कर सकते हो, लेकिन वो नॉर्मल बच्चे की तरह नहीं हो सकता। लाइकवाइज मेंटली रिटार्डेड बच्चों के साथ भी ऐसा ही है कि उनको एकदम नॉर्मल नहीं कर सकते क्योंकि ये प्री बर्थ कंडीशन है, ओके। लेकिन जब पोस्ट बर्थ कंडीशन की बात आती है तो ये सारी चीजें ठीक हो सकती है और लोगों के ठीक हुए हैं। मेरे खुद के पर्सनल एक्सपीरियंस में आप ठीक करने लायक बनते हो। मतलब ये नहीं बोलूंगा कि आप भगवान बन जाओगे, 100% ठीक होना ही चाहिए, ये नहीं, क्योंकि उसमें भी प्री बर्थ का बहुत सारी हो ना, पास्ट लाइफ का आपका कंडीशंस आता है, राइट? और कई सारी चीजें हैं जो ठीक नहीं भी हो सकते, उस पर आपको जिद नहीं करना है। मेरा काम है आपको एक ऐसा सिस्टम देना रेकी एंड माइंड पावर के रूप में जो आपकी लाइफ को कंफर्टेबल बनाए। प्रॉब्लम, बीमारी, तकलीफ तो लाइफ टाइम आती रहेगी, सबके साथ आती है, यहाँ तक कि जो भगवान बन के इस धरती पे आए हैं उनकी लाइफ में भी आया है। तो हम लोग तो साधारण इंसान हैं, इसलिए प्रॉब्लम से नहीं डरना है, बीमारियों से नहीं डरना है। मेन है कि अगर आया है जो कि आपके ही कर्मों की वजह से आया है तो उसका आपने सामना करना है, स्वीकार करना है और उसको रिवर्स करने के लिए आप अच्छे कर्म करो। वापस मतलब जो कर्म आपके खराब हुए उसको आपने रिवर्स करना है, जो कि मैं सिस्टम से दे रहा हूं आपको, RMP से आप कर सकते हो। डेली बेसिस पे हीलिंग करो, you know positive create करो, अच्छे सीड्स डालो, अपने थॉट को चेंज करो, इमोशन को चेंज करो, एक नया बिलीफ लेके आओ एंड नया सेट ऑफ एक्शंस करना है तो आपकी बहुत सारी प्रॉब्लम सॉल्व होती है। ठीक है, अभी के लिए इस पर्टिकुलर क्लास को विराम देता हूँ। Thank you so much for watching this video. अगर आप इसे यूट्यूब में देख रहे हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। और अगर आपको मुझसे RMP सीखना है तो नीचे दिए गए बटन को क्लिक करेंगे तो आपको मौका दूंगा कि आप मुझसे दो घंटे का फ्री वर्कशॉप जिसमें मैं आऊंगा वो आप अटेंड कर पाएंगे फ्री ऑफ कॉस्ट। अगर आपको ये वर्कशॉप करना है तो नीचे दिए गए लिंक पर क्लिक करें और अभी रजिस्टर करें। सो मैं आप लोगों से विदा लेता हूँ। Keep healing, keep smiling and Reiki bless you. Thank you so much. Okay.